दोस्तों nhpc लिमिटेड की बात करें तो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आ चुका है। रिजल्ट ने बहुत ज़बरदस्त मायूस किया है। यहाँ पे रिवेन्यू प्रॉफिट में ज़बरदस्त गिरावट हुई है। इसके पीछे वजह क्या उसको समझेंगे। अब इस रिजल्ट से पहले ही स्टॉक में तो ऑलरेडी बहुत बड़ी गिरावट हो चुकी है। क्या इसके बाद में और गिरावट होगी या फिर एक तरह से खरीदारी का मौका बन रहा है निचले लेवल से? जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से, अच्छे से रिजल्ट को डिस्कस करेंगे। खाली रिजल्ट की बात नहीं, पूरे बाजार में ज़बरदस्त गिरावट का माहौल बना हुआ, त्राहिम त्राहिम मची हुई है, सभी के सभी स्टॉक बिल्कुल धराशायी हो गए। ऐसे में क्या करना चाहिए इन्वेस्टर को? क्या एक बार सब कुछ बेच के निकल जाए या फिर इस तरह मौके का फ़ायदा उठा के निचले लेवल से खरीदारी करे? मार्केट एक्सपर्ट की क्या राय है वो भी समझेंगे और साथ में कंपनी ने डिविडेंड का ऐलान भी किया है, रिकॉर्ड डेट क्या है वो भी जानने की कोशिश करेंगे और क्या इस समय खरीदारी करनी चाहिए निचले लेवल से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले बीएसई सेंसेक्स की बात करें तो आज 71,072 के स्तर पे क्लोजिंग दी है, जहाँ पे 523 पॉइंट की गिरावट थी, यानी 0.73% गिरा बीएसई सेंसेक्स। तो बीएसई सेंसेक्स में उतनी गिरावट नहीं थी जितनी स्मॉल कैप और मिड कैप की पिटाई हुई है। आज काफ़ी बड़ी गिरावट वहाँ हुई है और निफ्टी एनर्जी में भी भयंकर गिरावट थी। 38,097 के स्तर पे 940 पॉइंट की भारी गिरावट हुई है, यानी 2.41% गिरा है निफ्टी एनर्जी। और जैसे कि आपको पता होगा nhpc भी एक एनर्जी सेक्टर से संबंधित कंपनी है और आप देख सकते हो इस सेक्टर में पूरी की पूरी गिरावट का माहौल बना हुआ था। ऑलरेडी पिछले दिनों से कई दिनों से स्टॉक गिरावट की चपेट में था और उसके पीछे वजह ओएफएस जो सरकार ने लाया है, 71 की प्राइस रखी गई अपने एम्प्लॉयज़ के लिए और इसने पूरा एक माहौल निगेटिव किया और लोगों को लगने लगा कि इसकी फेयर वैल्यू तो 71 है और इस वजह से गिरावट ऑलरेडी शुरू हो चुकी थी। अब आज की प्राइस की बात करें तो स्टॉक में काफ़ी बड़ी गिरावट हुई। आज भी 95 पर स्टॉक की शुरुआत हुई तो निगेटिव शुरुआत हुई। क्लोजिंग थी फ्राइडे की 96.25 की, इंट्राडे में 95.90 का ही बना, लेकिन जो लो है वो 77.65 का। बहुत ही ज़बरदस्त और भयंकर गिरावट हुई स्टॉक की। अंत में क्लोजिंग 81.45 के आसपास, जहाँ पे 15.38% की बम्पर गिरावट देखने को मिली। तो काफ़ी भारी लॉस हुआ है लोगों को आज। अब यहाँ पे इसकी परफॉर्मेंस देखें तो 5 फरवरी को स्टॉक 103 के आसपास था, जहाँ पे 3% की तेज़ी बनी। 6 फरवरी की बात करें क्लोजिंग 101 के आसपास है, जहाँ पे 2.3% की गिरावट हुई। 7 फरवरी को देखें तो 102 के आसपास स्टॉक आया, जहाँ पे 1.4% की तेज़ी बनी। और 8 फरवरी को स्टॉक 101 के आसपास, जहाँ पे 1.2% की गिरावट हुई। 9 फरवरी को 96.25 के आसपास स्टॉक है, जहाँ पे 5.2% की गिरावट हुई और आज बहुत बड़ी गिरावट हुई है। अब यहाँ पे देख ही सकते हो कि कंपनी ने अपने रिजल्ट का ऐलान कर दिया है और आप देखिए प्रॉफिट में 19 परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। जो प्रॉफिट है इस बार six hundred twenty eight point four four crore के आसपास रहा है। और देख सकते हो कि इसकी वजह बनी है खर्च, जो खर्च में ज़बरदस्त बढ़ोतरी हुई है, इसने यहाँ पे प्रॉफिट कम किया है कंपनी का। तो देख सकते हो कि कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है पिछले साल सेम क्वार्टर में seven hundred seventy five point nine nine crore के आसपास था, तो यहाँ पे नाइनटीन परसेंट के आसपास की गिरावट देखने को मिल रही है। साथ में कंपनी की अगर हम टोटल इनकम की बात करें तो उसमें भी कमी आई है। इस बार देख लो कि two thousand five hundred forty nine point six nine crore की टोटल इनकम रही है। पिछले साल सेम क्वार्टर में ये two thousand six hundred ninety one point three four crore के आसपास थी। अब इस पूरे के पीछे वजह है कंपनी का खर्च जो ज़बरदस्त बढ़ा है। इस बार कंपनी का खर्च है वो one thousand seven hundred twenty seven point eight five crore के आसपास रहा है। अब देख लो कि पिछले साल आ, साल सेम क्वार्टर में ये one thousand three hundred three point zero six crore के आसपास था, तो खर्च बढ़ा है, उसकी वजह से प्रॉफिट कम हुआ है। तो ये सबसे बड़ी रीज़न रही है। अब यहाँ पे अगर हम इसके रिवेन्यू की बात करें तो आप देख सकते हो कि दिसंबर 2022 में पिछले साल 2691 करोड़ के आसपास टोटल रिवेन्यू था और पिछले क्वार्टर में ये 3114 करोड़ के आसपास रिवेन्यू था। इस बार 2549 करोड़ का रिवेन्यू रहा है कंपनी का। तो यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी रिवेन्यू गिरा है और ईयर ऑन बेसिस पे देखें तो भी रिवेन्यू गिरा है। तो देखो कि मार्च से जो लगातार रिवेन्यू बढ़ा था तीस तीन क्वार्टर से, इस बार रिवेन्यू में कमी आ गई और इसने थोड़ा सा माहौल बिगाड़ा है। दूसरी तरफ अगर हम बात करें प्रॉफिट की, दिसंबर 2022 में 776 करोड़ का प्रॉफिट था, जो क्वार्टर टू में देख सकते हो कि बढ़ के 1693 करोड़ तक पहुंच गया। ज़बरदस्त जंप लगा था, लेकिन इस बार प्रॉफिट 628 करोड़ का ही प्रॉफिट है। तो ईयर ऑन बेसिस पे देखें तो प्रॉफिट कम हुआ है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे तो प्रॉफिट में बहुत भारी गिरावट आई है। और इस रिजल्ट के बाद कह सकते हैं कि गिरावट स्टॉक में और आ सकती है थोड़ी सी। और वैसे भी 71 पे ओ एफ एस लाया गया है, तो प्राइस 71 तक के आसपास आने की तो संभावना बनी हुई है। लेकिन अच्छी गुड न्यूज़ ये है कि कंपनी ने डिविडेंड का ऐलान कर दिया है, तो पर शेयर 1.40 आपको डिविडेंड मिलने वाला है, यानी एक रुपये चालीस पैसे का डिविडेंड आपको पर शेयर दिया जाएगा कंपनी की तरफ से, जिसकी फेस वैल्यू टेन रुपीज़ है। और इसकी रिकॉर्ड डेट भी आ चुकी है, तो बाईस दो दो हज़ार चौबीस, बाईस तारीख के पहले अगर आपके demate account में शेयर आ जाएंगे तो बिल्कुल आपको इस डिविडेंड का फ़ायदा मिलेगा। तो इस समय अगर आप शेयर खरीदारी कर लेते हैं या आपके शेयर अकाउंट में है तो आपको इसका फ़ायदा मिलेगा और आपको पर शेयर एक, एक रुपये चालीस पैसे का डिविडेंड मिल जाएगा, यानी फोर्टीन परसेंट का डिविडेंड कंपनी देने जा रही है आपको। जैसे कि आपको पता है company hydro electric power project करती है और कंपनी इसके अलावा सोलर और विंड एनर्जी के प्रोजेक्ट भी कर रही है और सरकार ने इस सेक्टर के लिए राहत के द्वार पूरी तरह से खोल दिए है और सोलर रूफटॉप स्कीम लाई गई है जिसका फ़ायदा इस कंपनी को हो सकता है। ऐसे में अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो जितना डीप में मिले इस स्टॉक में खरीदारी कर सकते हैं, आने वाले समय आपको एक अच्छा रिटर्न दे सकता है।
अब यहाँ पे देखो कि nhpc को लेकर एल आर सिक्योरिटीज़ की तरफ से रुपेश सांखे का कहना है कि स्टॉक की वैल्यूएशन काफ़ी अच्छी हुई है, स्टॉक ऊपर के लेवल से नीचे आया है, आने वाले समय एक अच्छी संभावना फिर से बनी है, डीप में इसमें खरीदारी कर सकते हैं क्योंकि सरकार रिन्यूएबल सेक्टर में बहुत सारा कैपेक्स बढ़ा रही है, सरकार ने बहुत सारी योजना लाई, बहुत सारी स्कीम लाई हुई है और nhpc भी लगातार इसमें अपने योगदान दे रहा है। ऐसे में nhpc की प्राइस बढ़ सकती है अगर आप इस लेवल पे खरीदारी करें तो। यहाँ पे गौर करने वाली बात है कि सरकार ने सिक्सटी सिक्स रुपीज़ में जनरल पब्लिक को ओ एफ एस के माध्यम से शेयर दिए थे और उसके बाद में शेयर की प्राइस लगातार बढ़ने लगी, हंड्रेड को इसने क्रॉस भी किया, लेकिन अब ओ एफ एस फिर से लाया गया। इस बार सेवेंटी वन रुपीज़ में ओ एफ एस लाया गया है और इस अब की बार ये एम्प्लॉयज़ के लिए, जनरल पब्लिक के लिए नहीं है, लेकिन जो प्राइस रखेगी वो सेवेंटी वन है और इसी वजह से देखें तो, अ, इसकी फेयर वैल्यू के आसपास आने की संभावना बनी है। तो ये हो सकता है कि स्टॉक इस लेवल से फिर एक बाउंस बैक कर जाए। अभी स्टॉक तो काफ़ी नीचे आया, लेकिन सेवेंटी फाइव से फिर से ऊपर जाने की संभावना बन जाएगी। तो तेरह दो दो हज़ार चौबीस से इसका आप देख सकते हो कि ये ओ एफ एस शुरू होगा, सोलह तारीख तक चलेगा। तो इस वजह से ये प्राइस में करेक्शन आया। दूसरी तरफ देखें तो बाजार में जो भयंकर गिरावट हुई इसके पीछे भी पांच बड़ी रीजन बनी है। तो ये जो रीजन सबसे बड़ी, इसमें सबसे पहला रीजन है प्रॉफिट बुकिंग। बहुत सारे स्टॉक सारे दौड़ चुके हैं, ज-, ज़बरदस्त दौड़े हैं और ऐसे में ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग की संभावना बनी रही थी। एफ आई लगातार बाजार में बिकवाली कर रहे हैं, तो पहला रीजन है प्रॉफिट बुकिंग। दूसरा रीजन देखें तो ओवर वैल्यू, यानी स्टॉक लगभग ओवर वैल्यूड हो गए थे, काफ़ी स्टॉक है जो लगातार दौड़े, स्मॉल कैप स्पेशली बहुत ज़्यादा दौड़े, तो ये भी वजह बनी। तीसरा है, अ, जो मिडिल ईस्ट की क्राइसिस, जो मिडिल ईस्ट में जो पॉलिटिकल टेंशन चल रही है उसका रीज़न भी बन रहा है। क्रूड ऑयल की प्राइस में जो अप डाउन देखने को मिल रहा है उसकी वजह से भी रीज़न बना है मार्केट के लिए। फोर्थ पॉइंट है वो है less liquid nature. Small cap के अंदर देखें तो वो इतना उसके अंदर अब इस समय जो वॉलेटाइल मार्केट में उसकी इतनी स्टेबिलिटी नहीं है कि इससे ज़्यादा दौड़े। स्मॉल कैप ऑलरेडी बहुत ज़्यादा दौड़ चुके हैं। और पांचवा जो रीजन है वो sell off in P S U bank and railway defence stock. तो टोटल आप देखें तो ये P S U stocks, banking share, railway defence के शेयर बहुत ज़्यादा दौड़ चुके हैं, ज़बरदस्त प्रदर्शन किया है, एक एक महीने में पै-, सबके पैसे डबल किए और इसी वजह से ये प्रॉफिट बुकिंग का मामला बन रहा है। लेकिन जल्दी यहाँ पे एक शानदार तेज़ी बनेगी और स्टॉक फिर ऊपर की तरफ आएंगे और उसमें nhpc शामिल है जिसमें आपको डिप में खरीदारी करनी चाहिए और आने वाले समय एक बेहतर रिटर्न ये दे सकता है। अगर आप इसको कम से कम दो तीन साल के लिए होल्ड करेंगे तो ये आपको मालामाल कर सकता है। लेकिन इस बार रिजल्ट थोड़ा सा निराशाजनक है और इस रिजल्ट के बाद गिरावट थोड़ी बन सकती है। गिरावट अगर होगी तो आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी होगी निचले लेवल से खरीदारी करने की। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.